तो मेरे भाई और उनकी बहनों, अब फ्रंट मैश वाले केस बहुत सारे बन गए। Aquarium style cases, dual chamber cases बहुत सारे बन गए। तो एंटेक ने बोला कि जल्दी से कारपेंटर लगाओ काम पर, लकड़ी डलेगी केस में। तो आज के इस वीडियो के लिए अपने पास में है एंटेक का CX800 Wood ARGB cabinet। आज के इस वीडियो में इसी के ऊपर कार्रवाई होगी, क्या क्या फीचर्स मिलते हैं, और आपको बता दूं कि ये केस आता है 6500 रुपीज से लेकर 6900 रुपीज के प्राइस पॉइंट पर, एंड इस प्राइस पॉइंट पर बहुत सारे स्टैंड आउट फीचर्स के साथ में लोडेड आता है, जिनके बारे में आज के इस वीडियो में हम लोग डिटेल में विस्तार में बात करेंगे। तो वीडियो को एंड तक देखिए और कहीं मत जाइएगा, I will be right back. तो देखो, सबसे पहले starting off with the build quality. तो देखो, ये चीज मैं आपको बता दूं कि एंटेक के इस बार के जो CX लाइनअप के केसेस आए हैं और जो अपने कॉन्स्टेलेशन सीरीज के केसेस आए हैं ना, पांच हजार रुपए के प्राइस पॉइंट से ऊपर जितने भी cabinet वेरिएंट्स आए हैं, सारे के सारे जो कैबिनेट्स हैं ना, उनकी quality is extremely good. And I can say कि मतलब ये नॉर्मल एंटेक जो अभी तक केसेस आया करते थे ना, उनके मुकाबले this is a new kind of Antec, I must say this. मतलब जो Build Quality आपको बहुत ही एक्सट्रीमली अमेजिंग देखने को मिलती है। और देखो, वैसे तो मुझे कंपेयर नहीं करना चाहिए, बट अगर कंपेयर कर भी लूंगा तो कौन सा कोई रोक लेगा आकर। तो देखो, कुछ दिन पहले मैंने कॉर्सेर के 3500X के ऊपर cabinet के ऊपर एक वीडियो किया, जो कि एक एक्वेरियम स्टाइल पीसी केस था कॉर्सेर की तरफ से। तो वो केस आया करता ना नौ हजार रुपए के प्राइस पॉइंट पर। एंड अगर देखो मैं उसको इस केस से भी कंपेयर करूँ ना in terms of build quality, तो मतलब मैं ये नहीं कह सकता कि Build Quality मतलब थोड़ी बहुत जो है इसकी अच्छी है, मतलब उसके मुकाबले सिग्निफिकेंटली अच्छी क्वालिटी जो Build Quality है ना, वो आपको इस cabinet में देखने को मिलती है। And this is same with all the CX series cabinets जो पांच हजार रुपए से ऊपर है। ऑल्सो कॉन्स्टेलेशन सीरीज, तो जो अपना C5 था जिसके ऊपर मैंने भी वीडियो किया था, आपने मिस आउट कर दिया तो ऊपर चेकआउट करना, अमेजिंग केस। C7 अभी नया आया है, इसके अलावा C8 है जिसके ऊपर मैंने बिल्ड बनाया था, सबके वीडियोस आपको मिल जाएंगे चैनल पर। तो in terms of build quality Antec ने बहुत ज्यादा तरक्की करी है और इनका जो मेटल की क्वालिटी है जो कि यूज की गई है इन केसेस को बनाने में, that is amazing. अच्छा, now one thing जो कि ऑब्वियस है, this is a dual chamber design जो कि आजकल बहुत ही ज्यादा पॉपुलर है और हर एक ब्रांड की तरफ से आपको ऐसे केसेस देखने को मिल जाएंगे। इसमें डिफरेंट क्या है, यहाँ पर आ जाइए फ्रंट पर, तो फ्रंट पर आपको यहाँ पर आप देख सकते हो कि एक वुडन पैनल मिल रहा है इसके फ्रंट पर, जो कि थोड़ा सा वॉलनट ब्राउन वाला जो फिनिश होता है ना, उस फिनिश का वुडन पैनल है, और इसकी वजह से जो इसका लुक है ओवरऑल वो काफी ज्यादा क्लासी हो जाता है। एंड अगर आपके घर में जहां पर आप अपना pc build को सेटअप कर रहे हो, वहां पर आपके बैकड्रॉप में अगर वुडन एलिमेंट्स हैं थोड़े बहुत, या फिर आपका कोई वुडन स्टाइल का वॉलपेपर है, तो ऐसे किसी सेटअप के साथ में ना अगर आपने इस केस को लगा दिया, भाई चार चांद लग जाएंगे बिल्कुल, उसके साथ में क्लासी सा ओवरऑल लुक देगा। Now coming to the fan setup जो कि इस केस में मिलता है, starting off with the pre included fans, तो आपको सबसे पहले तो बॉटम पर तीन वन ट्वेंटी एम एम के A R G B reverse blade fans मिल रहे हैं। रिवर्स ब्लेड कह लो, रिवर्स पिच कह लो, it is one and the same thing. और मैं पहले की वीडियोस में बता चुका हूं, बट अगर आप मुझे इस वीडियो में पहली बार देख रहे हैं तो आपके लिए मैं दोबारा रिपीट कर देता हूं कि रिवर्स पिच फैंस का मकसद क्या होता है। मकसद समझ रहे हो? तो इनका मकसद असल में ये होता है कि देखो, जब हम फैंस को इंस्टॉल करते हैं इस पोजीशन में, जो नॉर्मल फैंस होते हैं, तो वो इनटेक नहीं करते, वो एग्जॉस्ट करते हैं। लेकिन अगर हम सारे ही फैंस को एग्जॉस्ट पोजीशन में सेट कर देंगे अपने केस में, तो आपके केस में एक नेगेटिव एयर प्रेशर डेवलप हो जाएगा, जिससे फिर डस्ट जो है ना वो छोटे छोटे होल से अंदर एंटर करना स्टार्ट कर देता है। तो इसी वजह से फिर लोग क्या करते थे, फैंस को उल्टा करके लगाते थे, यानी कि एक्चुअल फैन को फिजिकली उल्टा करके लगाते थे। तो उस केस में क्या होता है कि जो आपका आरजीबी का कोर होता है जो कि सेंटर में होता है, जिसकी वजह से पूरी लाइट जो है वो इल्यूमिनेट होती है, जो आपका फैन का प्रॉपर लुक है वो दिखता है, वो उल्टा हो जाता है। तो जो लुक्स होते हैं, एस्थेटिक्स हो जाते हैं, वो बट्टा धार हो जाते हैं। तो इस वजह से reverse pitch fans were introduced. इसमें रिवर्स पिच फैंस है, मतलब कि आपका जो आरजीबी कोर है फैन का वो भी इंटैक्ट रहेगा, लुक भी प्रॉपर रहेगी, और प्लस ये फैंस जो हैं ये एग्जॉस्ट नहीं कर रहे, ये इनटेक कर रहे हैं। तो समझ रहे हो, दोनों प्रॉब्लम सॉल्व हो गए। तो ये चीज होती है रिवर्स पिच फैंस में। इसके अलावा एक वन ट्वेंटी एम एम का A R G B fan, normal fan आपको मिलता है इसके रियर पर, जो कि एग्जॉस्ट पोजीशन में है। और इसके अलावा आप चाहो तो आप साइड पर दो वन ट्वेंटी एम एम के फैंस लगा सकते हो, और टॉप पर भी आप तीन वन ट्वेंटी एम एम के फैंस लगा सकते हो। मतलब कि इस छोटे से केस में आप टोटल नाइन यानी कि नौ फैंस को लगा सकते हैं। अब पंखों के बाद में बारी आ जाती है A I O liquid cooler support की। तो देखो जो इसका साइड है, साइड पर आप अप टू 240 mm का A I O liquid cooler install कर सकते हो। इसके टॉप पर और इसके बॉटम पर दोनों ही जगह आपको 360 mm A I O liquid cooler का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। बट बॉटम पर I won't recommend you unless आप एक कोई ऐसा कार्ड नहीं लगा रहे जो कि फैक्ट्री लिक्विड कूल्ड आता है। तो काफी सारे ऐसे कार्ड्स आते हैं, जैसे कि अपना इनोफ्रीडी का आई चिल ब्लैक आता है, जिसमें कि आपको कार्ड के साथ में एक रेडिएटर मिलता है। तो अगर वैसा कोई कार्ड आप यूज कर रहे हो तो आपके लिए काम की चीज हो सकती है कि आप उसका जो रेडिएटर है उसको नीचे माउंट कर सकते हो। बट अगर आप एक नॉर्मल बिल्ड सेटअप बना रहे हो जिसमें आप एक 240 mm या 360 mm AIO liquid cooler लगाने वाले हो और ऐसा कोई केस आप बाय करते हैं, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि उसको टॉप पर लगाना, क्योंकि टॉप पर ही असली वो जो लुक है ना प्रॉपर एक्वेरियम स्टाइल वाला वो निकल कर आता है। तो टॉप पर 360 लगा सकते हो, तो कोई दिक्कत परेशानी ही नहीं है। दैट मीन्स कि आप अगर कोई लेटेस्ट कोर अल्ट्रा 7 जो कि अभी आएगा फ्यूचर में, कोर अल्ट्रा 9 इस तरह के किसी प्रोसेसर के साथ में भी बिल्ड करते हैं तो भी आप इसके टॉप पर 360 mm का एआईओ लिक्विड कूलर लगा सकते हैं and you good to go. अब देखो आजकल ब्रांड्स का एक बड़ा मेजर फोकस जो है वो जा चुका है DIY PC building की तरफ। मतलब कि आपके लिए बिल्ड का ईज ऑफ बिल्ड होना चाहिए कि मतलब मेरे को ज्यादा सरकपाई नहीं करनी। पहले क्या होता था, स्क्रू ड्राइवर लिया, ये पेज यहां से खोल रहे हैं, पेज वहां से खोल रहे हैं, तो अभी क्या हो गया है कि स्क्रूलेस इंस्टॉलेशन है। जितने भी पैनल्स आप इस केस में देख रहे हैं, भले ही वो इसका साइड टेम्पर्ड ग्लास है या फिर वो इसका पीछे का मेटालिक पैनल है, आपको कोई स्क्रू को यूज नहीं, मतलब कोई स्क्रू खोलना नहीं है, कोई स्क्रू टाइट नहीं करना है। सिंपली आप इसको खींचेंगे, हल्का सा लॉक अनलॉक वाला मैकेनिज्म है, आपका जो इस केस के पैनल्स हैं वो इजीली निकल जाएंगे, इजीली लग जाएंगे बिना किसी भी सरखपाई के, बिना किसी भी स्क्रू को या पेचकस को हाथ लगाए। Now getting to the inside portion of the case, तो जब आप साइड पैनल को खोलेंगे आप नोटिस करेंगे केस बहुत ज्यादा स्पेशियस है। ऑल्दो देखने में काफी कॉम्पैक्ट लग रहा है, बट अंदर से ये बहुत ज्यादा स्पेशियस है। कहने को तो आप इसमें फुल साइज एटीएक्स बोर्ड लगा सकते हैं, बट यहाँ पर थोड़ा सा ट्विस्ट आता है जो कि मैं आपको पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ। देखो इस केस को डेवलप किया गया है फॉर द फ्यूचर मदरबोर्ड्स जो कि अभी आने वाले हैं। अपने जो बैक कनेक्ट डिजाइन वाले मदरबोर्ड्स हैं, जैसे कि अपना एमएसआई का प्रोजेक्ट जीरो वाले मदरबोर्ड्स हैं, असूस के बीटीएफ वाले मदरबोर्ड्स हैं, जिनमें जो पावर कनेक्टर्स हैं, जो मदरबोर्ड के कनेक्टर्स हैं, वो पीछे की साइड से लगते हैं। तो इसको उनको सोच के बनाया गया क्योंकि आने वाले टाइम में वो कॉन्सेप्ट कॉमन हो जाएगा। तो this is a future ready case basically. तो अगर आप एक फुल साइज एटीएक्स मदरबोर्ड लगाते हैं ना, जो कि बीटीएफ डिजाइन के साथ में आता है या बैक कनेक्ट डिजाइन के साथ में आता है, तो आप इसमें इजीली बिल्ड कर सकते हैं। लेकिन अगर आप एक नॉर्मल मदरबोर्ड लगाते हैं जो कि फुल एटीएक्स है, तो आपको थोड़े से नीचे वाली जो केबल्स है ना उनको लगाने में क्लियरेंस इश्यूज रह सकते हैं, जो कि मैनेजेबल है, लेकिन थोड़ा सा आपको इशू रह सकता है। बट मैं रिकमेंड करूंगा अगर आप इस केस में कोई बिल्ड बना रहे हो, पहली चीज stick to M ATX motherboard best रहेगा। अगर एम एटीएक्स नहीं चाहिए, वो पूरा फिल फिल वाला लुक आपको पूरा फिल्ड अप वाला लुक पसंद आता है, तो आप एक ऐसा मदरबोर्ड लो जो कि बैक कनेक्ट डिजाइन के साथ में आता है, क्योंकि स्पेशली डिजाइन ही उनको ध्यान में रखते हुए किया गया है। तब आपको कोई क्लियरेंस इशू नहीं आएगा, केबल्स वगैरह इजीली राउट हो जाएंगी नीचे वाली भी, और मस्त बिल्ड बनेगा एकदम झकास। बाकी इसके अलावा कार्ड क्लियरेंस में कोई दिक्कत नहीं है, बड़े से बड़ा कार्ड आरटीएक्स 4090 जितना विशाल का है कार्ड इसमें लग जाएगा बिना किसी भी सिंगल क्लियरेंस इशू के। बड़े से बड़ा एयर कूलर आप इसमें ठोक दो, मतलब इसमें जगह इतनी है, इसके छोटे साइज से मत जाओ, इसमें जगह इतनी है कि इसमें चार फुट का बंदा भी बैठ जाए, मतलब तब भी चलेगा। बाकी देखो बैक साइड का पैनल ओपन करेंगे तो आपको दिखेगा कि यहाँ पर आपका जो पावर सप्लाई है पीएसयू वो इंस्टॉल होता है, उसके लिए डेडिकेटेड स्पेस आपको दिया गया है। केबल मैनेजमेंट के लिए कोई दिक्कत परेशानी नहीं है, जगह ही जगह है, गलियां ही गलियां बना रखी हैं, मोहल्ले ही मोहल्ले बना रखे हैं। और देखो ऊपर आप नोटिस करेंगे कि आपको एक एचडीडी ड्राइव रैक भी मिल रहा है। अब इसका जो पर्पस है वो मल्टीपर्पस है, या तो आप इसमें हार्ड ड्राइव्स लगा लो, अगर नहीं लगाना चाहते तो अगर आपके पास में 2.5 इंच की एसएसडी ड्राइव्स हैं आप उनको लगा लो, अगर वो भी नहीं लगाना चाहते तो दिस इज रिमूवेबल, आप इसको रिमूव कर लो और जो ऊपर का एरिया उसको आप और ज्यादा neat and clean cable management के लिए भी आपको और स्पेस मिल जाएगा, तो आप और अच्छे से यूज कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा एक और पॉइंट जो मुझे पसंद आया कि Dust Filters में कोई कटौती नहीं है, जहां जहां पर आपको छेद दिख रहा है वहां वहां पर आपको डस्ट फिल्टर मिल रहा है। टॉप पर अच्छा खासा डस्ट फिल्टर है, मैग्नेटिक डस्ट फिल्टर, बॉटम पे बड़ा अच्छा खासा मैग्नेटिक डस्ट फिल्टर है, साइड पर भी मैग्नेटिक डस्ट फिल्टर है, और साथ ही साथ में जो पीछे छोटा सा दिया गया ना मामला पावर सप्लाई के इंटेक के लिए, वहां पर भी डस्ट फिल्टर है। ये कह रहे हैं कि जिस भी छेद से हवा निकले वो हवा साफ होकर निकले।
इसके आईओ पैनल की बात कर ले तो टॉप पर आपको इसका आईओ पैनल मिलता है, जहां पर सबसे पहले आपको मिलेगा इसका power on and off button. उसके बाद में आपको कोई डेडिकेटेड स्विच मिल रहा है जिससे कि आप जो है इसके आरजीबी इफेक्ट्स को, जो कि फैन लगे हुए हैं उन सबके आरजीबी इफेक्ट्स को आप over the click of a button भी चेंज एंड कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। नेक्स्ट आपको यहाँ पर मिलता है थ्री पॉइंट फाइव एम एम का कंबाइंड ऑडियो जैक। इसके बाद में यूएसबी 3.2 का एक पोर्ट मिलता है और देन आपको एक यूएसबी टाइप सी पोर्ट भी देखने को मिल जाता है। अब घूम फिर कर देखो आ जाती है मेन मुद्दे की बात, किसको लेना चाहिए किसको नहीं लेना चाहिए, आपकी मर्जी, आपका टेस्ट। देखो छह हजार पांच सौ रुपए से लेकर छह हजार नौ सौ रुपए, सिक्सटी फाइव हंड्रेड रुपीज से लेकर सिक्सटी नाइन हंड्रेड रुपीज के प्राइस पॉइंट पर आप एक ऐसा पीसी केस ढूंढ रहे हैं जो कि ओवर द टेबल थोड़ा सा कॉम्पैक्ट लगे as compare to other cases जो कि बहुत बड़े बड़े लगते हैं। आप नॉर्मल ड्यूअल चैम्बर केसेस को देखेंगे किसी भी ब्रांड के, बहुत ज्यादा बड़े दिखते हैं ना, ये उसी वाले फॉर्म फैक्टर को ना थोड़ा सा कॉम्पैक्ट साइज पर लेकर आता है। तो अगर आपको ऐसा कॉम्पैक्ट साइड वाला ड्यूअल चैम्बर केस चाहिए जो कि देखने में सुंदर लगे, जिसकी Build Quality अच्छी हो और जो थोड़ा सा क्लासी लगे thanks to the wood design जो यहाँ पर फ्रंट पर मिलता है, तो आप इसको कंसिडर कर सकते हैं। बाकी इसमें इन टर्म्स ऑफ थर्मल्स अगर आप सोचे कि मैं कहां तक बिल्ड कर सकता हूं, तो ऐसी कोई लिमिटेशन नहीं है, आप कहीं तक भी बिल्ड कर सकते हैं। आपको three sixty M A I liquid cooler का सपोर्ट मिल रहा है और खास करके जो अभी वाली जनरेशन है, जो कि आपने देख लिया जो कोर अल्ट्रा नाइन टू एटी फाइव के प्रोसेसर भी है ना, वो भी कितना कूल रन करता है। तो अगर आप उसके साथ भी एक PC build करना चाहते हैं ना, तब भी आप इसको कंसिडर कर सकते हैं। आपको थर्मल्स के मामले में इस केस के साथ में कोई दिक्कत नहीं आएगी। सो भाई अगर छह हजार रुपए के आसपास कोई आप अच्छा केस ढूंढ रहे हो ना, तो आप इसको जरूर कंसिडर कर सकते हो। अगर छह हजार रुपए के आसपास आप कुछ और ढूंढ रहे हो तो फिर वो आपकी समझदारी। बाकी ऑब्वियसली मैं एक आधी फोटो ऐड करूंगा कोई ऐसा बिल्ड जो कि इसमें हो रखा हो, क्योंकि मैं कहता हूं कि इस केस की जो एक्चुअल ब्यूटी है ना उसको जस्टिफाई करने के लिए ना इसमें आपको बिल्ड बना हुआ देखना बहुत जरूरी है। तो मैं वैसे बिल्ड्स बना चुका हूँ काफी सारे, लेकिन आज की वीडियो के लिए हम लोग खाली केस को रिव्यू कर रहे हैं, तो इस वजह से we are just showing the case. But मैं कुछ फोटो जरूर ऐड करूंगा जिसमें आपको इसका बिल्ड बना हुआ दिखेगा एंड यू विल रियलाइज कि जब ये पूरा फिल्ड अप लुक बनता है इसका, जब ऊपर एक ए आई लिक्विड कूलर लग जाता है थ्री सिक्सटी एम एम का, सारे के सारे आरजीबी वाले पंखे लग जाते हैं, नशे फुल हो जाते हैं एक्स हंड्रेड, तो उस टाइम पर इसका लुक कैसा निकल कर आता है और वो लुक कैसा निकल कर आता है मुझे कमेंट सेक्शन में आकर जरूर बताना आपको कैसा लगा और वीडियो कैसी लगी ये भी बताना। और अगर आपका बजट होगा सिक्सटी फाइव हंड्रेड रुपीज से लेकर सिक्सटी नाइन हंड्रेड रुपीज तक, तो आप कौन सा केस चूज करेंगे। बाकी वीडियो पसंद आई वीडियो कीजिए लाइक, ज़्यादा से शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और दबाइए इस बेल आइकन को भी ताकि आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। सो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, टिल देन चीयर्स।